ईमानदारी से बताइए, इतना बड़ा मैच हो, ये पूरा ब्रिटिश मीडिया, ये वॉन शॉन को तो छोड़ें, ये सारे आपके अंदर घुसे हुए हो। रोहित द हिटमैन शर्मा ने आइडेंटिफाई किया था, उसने कहा था ये प्लेयर होगा टू बी वॉच, और देखें लफ्ज ब लफ्ज आज rohit sharma की जो प्रिडिक्शन है, मा-, माइकल वॉन, ये फलाना, ये केविन पीटरसन, ये दिस, ये दैट, ये अपने ही सारों को अंदर और नीचे और ऊपर से आग ना लग जाती। अब आ जाते हैं हार्दिक पांड्या साहब पे। अब तो हद ही हो गई कि आपने अपने कप्तान rohit sharma को ही अब्यूज कर दिया, वो साफ नोट हो गया।
जय हिंद दोस्तों, गुड इवनिंग। हार्दिक पांड्या अपने इस तरह के रवैये के लिए, व्यवहार के लिए जाने जाते हैं। एग्रेशन का भंडार है हार्दिक पांड्या और उन्हें ऐसा देखा भी गया है ऑन फील्ड। लेकिन rohit sharma कप्तान, कप्तान के साथ इस तरह का अब्यूज कर देना उन्हें बहुत ही गलत है। हर तरफ बस यही बात है, इंग्लैंड मीडिया या फिर ये वाला इंसिडेंट। आपने वीडियो देख ही लिया होगा जिसमें माइक में ये रिकॉर्ड हुआ है कि किस तरह से वे अब्यूज कर रहे हैं rohit sharma को। हालांकि इस पर तरह-तरह के तर्क दिए जा रहे हैं। कहा जा रहा है कि डीआरएस को लेकर जो है, अ, बहसबाजी हो रही थी, मीन्स थोड़ा सा दूर होता है, अ, प्लेयर तो, अ, उस तरह का सीन था, लेकिन ऐसा नहीं है। बहुत सारे लोगों का ये मानना है कि वो सरासर अब्यूज ही किया गया था। देखते हैं पाक मीडिया से कैसा रिएक्शन है इस पर। और इसके साथ ही क्या कल का मैच जीतना चाहिए था इंडिया को, मीन्स फुल स्ट्रेंथ, अपनी स्ट्रेंथ को, बेंचमार्क को टेस्ट करने की बजाय ज्यादा फोकस जो है जीत पर रखना चाहिए था। 3-0 से वाश होती तो इंग्लैंड मीडिया जो जिसको कि पहले ही चुप करा दिया था, जुबान जुबान मानो होती ही ना। एनीवे जो होना सा हो गया, देखते हैं अब ताजा क्या हो रहा है।
कुछ दोस्त कहते हैं जी सीरीज तो जीत गए ना, बेंच देखे वर्ल्ड कप से पहले आप इस तरह के खौफनाक तजर्बात नहीं करते। You are running out of time, if you keep on doing experiments it will brutally hurt you. ये आपकी तबाही कर देगा, बर्बादी कर देगा। आगे आपकी मर्जी है मेरा भाई। मैं आपसे एक ही चीज पूछता हूं, आप ईमानदारी से बताइए, इतना बड़ा मैच हो, ये पूरा ब्रिटिश मीडिया, ये वॉन शॉन को तो छोड़ें, ये सारे आपके अंदर घुसे हुए हो, आप ऑन ए हाई हो। एक मैच में आप एक सौ अठानवे, एक में एक सौ सत्तर, एक में पचास, एक में उनचास, एक में छियासठ, एक में इकसठ पावर प्ले में कर रहे हैं। और उसके बाद आप तीसरे मैच में, हालांकि मैं ईमानदारी से समझता हूँ, स्काई ने दो हज़ार दो का मुझे आज भी याद है, तेंदुलकर, गंगुली, सहवाग सारे जा रहे हैं, जा रहे हैं। एशली जाइल्स ने तेंदुलकर को जब बोल्ड किया तो लग रहा था टाटा बाय बाय हो जाएगा, लेकिन वहां युवराज और उसके बाद कैफ, इन दोनों ने जो इनिंग्स खेली वो गंगुली का बालकनी में कई लोगों को पसंद आया, कुछ को बुरा भी लगा होगा मानता हूं, लेकिन वो जज्बात थे, वो दिल से गंगुली साहब ने बालकनी में लॉर्ड्स के मैदान में लहराया था कि उन्हें पता था ये ब्रिटिशर्स क्या है, ये जो मीडिया, मैं सारा ब्रिटेन सारे लोग एक जैसे नहीं होते, मतलब to the point, to the point बात कर रहा हूं कि वो था। तो इसी तरह कल का मैच आपको जीतना चाहिए था सुकून से। अच्छा चलें, आपने चेंजेस की, आपने बेंच स्ट्रेंथ को चे, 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 चेक किया, मैं इसको इंडोर्स कर देता हूं, सारे हम इंडोर्स कर देते हैं जो न्यूट्रल्स हैं, इंडोर्स कर दिया। तो अर्शदीप और हुदा का क्या गुनाह है? आप सबको पता अय्यर ने क्या, अय्यर का हाल क्या हो जाता है जब वो बाहर के कंडीशन में आता है। वो मुंह से तो 400 के स्ट्राइक रेट से, 300 के और 200 के स्ट्राइक रेट से चलता है। आईपीएल पूरी उठा के देख लें उसका स्ट्राइक रेट क्या है। मैचेस में मेजॉरिटी ऑफ मैचेस जो बाहर होंगे उसमें उसका क्या है, इंडिया के मैचेस में उसका स्ट्राइक रेट क्या हो जाता है। ऐसे नहीं चलेगा। अगर सूर्य कुमार यादव जैसा, जिसके साथ इतना बड़ा जुल्म हुआ, इतना बड़ा गुनाह हुआ, मैं समझता हूं इकतीस साल हो गए, साल डेढ़ साल पहले उसको डेब्यू दिया गया, जबकि वो डिजर्व करता था, पांच साल पहले वो डेब्यू कर जाता। और ये वही स्काई है जिसे हार्दिक पांड्या, रोहित the hitman Sharma ने आइडेंटिफाई किया था। उसने कहा था ये प्लेयर होगा टू बी वॉच। और देखें लफ्ज ब लफ्ज आज रोहित शर्मा की जो प्रिडिक्शन है, रोहित शर्मा की जो आई है, रोहित शर्मा का जो ब्रेन है, वो कामयाब हुआ। इसमें कोई शक नहीं है कि सीरीज इंडिया ने जीती। लेकिन आप ईमानदारी से बताएं, तीन जीरो इंग्लैंड के घर में ये माइकल वॉन, ये फलाना, ये केविन पीटरसन, ये दिस, ये दैट, ये अपने ही सारों को अंदर और नीचे और ऊपर से आग ना लग जाती। आप ये मैच जीत सकते थे, जरूर करते तजर्बात, मैं कहता हूं जरूर करते तजर्बात, लेकिन क्या भुवनेश्वर कुमार आपके वर्ल्ड कप प्लान्स में है? क्या भुवनेश्वर कुमार आपके एशिया कप के प्लान्स में है? भाई जिम्बाब्वे था, वेस्ट इंडीज था, जितना प्लेयर बॉलर जितना वो कहते हैं the harder you practice the harder you get back into the form. मेरा भाई अगर वो प्रैक्टिस करता जिस तरह के फ्रेम ऑफ माइंड में इस वक्त भुवनेश्वर है, ओ my God he is bowling one of the best spells. मुझे उसके अर्ली डेज याद आ गए, हमने तो एक एक दिन उसे फॉलो किया, ये आज की तरह थोड़ी कि कल आए हैं और उसको फॉलो कर रहे हैं या पता नहीं है। तो भाईजान भुवनेश्वर को नहीं बैठना चाहिए। चलें बुमराह को मुझे नहीं पता क्यों रेस्ट दिया, लेकिन चलें दे भी दिया, तो मेरा भाई हुदा, अर्शदीप क्यों नहीं है? चलें रवि बिश्नोई ने शानदार परफॉर्मेंस दी है, लेकिन चाहल पहले भी आपने 2021 में उसको बाहर बिठा दिया, ये कौन सा तरीका कार है? स्काई के बारे में कहा है रोहित शर्मा ने रात को प्रेस कॉन्फ्रेंस में, उन्होंने कहा I have seen the best ever T twenty innings ever, यानी मेरी ये कह रहा है रोहित the hitman Sharma. अगर दुनिया भर आपका विराट और रोहित को मानती है तो इसके पीछे कोई ना कोई कारण होगा। अगर इंडिया की इतनी रिस्पेक्ट है वर्ल्ड क्रिकेट में तो इसके पीछे कोई ना कोई कारण होगा। अगर आप चाहें तो मैं बड़े सुकून से तहम्मुल से बात करूंगा, फिर आप ना कहना मोहसिन भाई तबीयत ठीक है, मोहसिन भाई बीमार तो नहीं हो गए। जब मैं आराम से बात करता हूँ तो कई दोस्त यहाँ पाकिस्तान में मेरे परेशान हो जाते हैं कि मोहसिन भाई की तबीयत ख़राब हो गया। अब आ जाते हैं हार्दिक पांड्या साहब पे। हार्दिक पांड्या साहब, this is the golden period of your life. You are enjoying one of the best spells. You had a very very wonderful Ireland series. You have a very very decent till date England series, but this doesn't mean कि आप गुजरात लायंस को चैंपियन बनाया, आप कभी शमी पे कर रहे हैं, कभी किस पे कर रहे हैं। और अब तो हद ही होगी, अब तो हद ही हो गई कि आपने अपने कप्तान रोहित शर्मा को ही अब्यूज कर दिया, वो साफ नोट हो गया। यार ऐसा ना करें Hardik Pandya, don't cut short your don't cut short your career. You are a golden boy of Indian cricket. और अभी आपकी उम्र क्या है? अट्ठाईस साल। You have good seven eight years left in you. You never know, ten years left in you. You are a great asset to Indian cricket. A very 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 जिसे कहते हैं रॉन्ग इंफॉर्मेशन है तो चेक कर लें।
हाँ जी, तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया कि इसे अलग-अलग एंगल से देखा जा रहा है, कोई इसे गलत इन्फॉर्मेशन बता रहा है, कोई कहा कह रहा है कि बढ़ा चढ़ाकर खबरों में दिखाया जा रहा है। विक्रांत गुप्ता ने भी इस पर बात की है और कहा है कि ऐसा कुछ नहीं था, डीआरएस डीआरएस को लेकर जो थी बातचीत ही हो रही थी। हाँ, थोड़ी सी जो बातचीत थी जिसमें हार्दिक पांड्या कह रहे हैं कि जब वे गेंदबाजी कर रहे हैं तो कम से कम डीआरएस के लिए उनकी जो है आ, उनकी राय इंपॉर्टेंट है, तो थोड़ा लैंग्वेज जो थी ज़रूर ऊंची नीची हो सकती है, लेकिन अब्यूजमेंट नहीं था। अलग-अलग लोगों का अलग-अलग मत है, आपका क्या मत है, आपकी क्या राय है इस पर बताइएगा। यहाँ हुई बातचीत पर सूर्य कुमार यादव पर जो तारीफों के पुल बांधे हैं रोहित शर्मा ने, उस पर भी आपका क्या कहना है जरूर बताइएगा। मिलेंगे सुबह, इजाजत, जय हिंद।